दोस्तों, अगर आपका फ़ोन भी बहुत ज़्यादा हैंग हो रहा है, बैटरी बहुत जल्दी खत्म हो जाता है, तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से इस प्रॉब्लम को अपने फ़ोन के अंदर ठीक कर सकते हैं। क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम होता है Play Store, जो कि हर दिन हम अपने फ़ोन में से यूज करते हैं। अगर कोई भी हमें ऐप इंस्टॉल करना हो या फिर अपडेट करना हो तो डायरेक्टली हम Play Store के अंदर ही करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि जो हम अपने फ़ोन के अंदर Play Store यूज करते हैं उसके अंदर आपको कुछ ऐसे Hidden Settings मिलते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के Battery Backup को इंक्रीज कर सकते हैं और अपने फ़ोन के Hanging problem को ठीक कर सकते हैं। सिर्फ उसके लिए आपको Play Store के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा जो कि Hidden Settings होता है और आपको खुद से अप्लाई करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए मैं टाइम स्टे करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि Play Store के कौन से वो सेटिंग्स है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फोन के Battery Problem और Hanging problem दोनों को सॉल्व कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जो आप अपने फोन में Play Store यूज करते हैं ना, उस पर आपको होल्ड करना है, ठीक है। होल्ड करने के बाद यहाँ पर आपको एक Hidden Settings मिलेगा आई बटन के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको आई बटन पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है बैटरी सेवर। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और डायरेक्टली अगर आप इसके अंदर जाते हैं तो ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर नो रेस्ट्रिक्शन पे सेट होता है, जिससे कि आपके जो फोन का बैटरी है बहुत ज्यादा ड्रेन होता है। ये बैकग्राउंड में आपके फोन के बैटरी को बहुत ज्यादा कंज्यूम करता है और आपके फोन का बैटरी कैसे खत्म हो जाएगा और आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर जो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है ना बैटरी सेवर के नाम से, इस पर आपको सेट करना है। सेट करने के बाद आपके फोन में जो Play Store है उसके अंदर बैटरी सेवर ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस सेटिंग्स को सबसे पहले अपने फोन के अंदर करना है, जिससे कि आपके जो फोन का Battery Backup है वो 50% तक इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सेकेंड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, ऐप इंफॉर्मेशन के अंदर ही यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है install app from unknown sources. यहाँ पर आप देख सकते हैं। और डायरेक्टली अगर आप इसके अंदर जाते हैं तो ये क्या होता है कि हम सभी के फोन के अंदर ऑन रहता है, लेकिन आपको इस सेटिंग्स को अपने Play Store के अंदर कहीं भी ऑन नहीं करना है, क्योंकि अगर आपके फोन में ये ऑन है तो जो Play Store आप अपने फोन में यूज करते हैं ना, वो अननोन सोर्स से आपके फोन में ऐसे ऐसे एप्लीकेशन डाउनलोड कर देगा जिससे कि आपका फोन का बैटरी बहुत ज्यादा ड्रेन होगा और आपका जो फोन है बहुत ज्यादा हैंग होने लगेगा। यहाँ पर आप नीचे पढ़ सकते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है your phone and personal data are more virtual to attack by unknown source app. यानी कि अननोन सोर्स ऐप अगर आपके फोन में डाउनलोड होगा तो आपके जो पर्सनल डेटा है वो भी लीक होने का चांस बना रहेगा। तो आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को यहाँ से बंद कर देना है।
ये सेटिंग्स आपको Play Store के अंदर कहीं भी ऑन नहीं करना है, क्योंकि अगर ये ऑन रहेगा तो आपके फोन में गलत गलत ऐप इंस्टॉल हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, और इस वजह से जो आपका फोन है बहुत ज़्यादा हैंग होगा और बैटरी भी बहुत ज़्यादा ड्रेन होगा। तो ये सेटिंग्स आप अपने फोन में देख लीजिएगा और इसे जरूर बंद कर दीजिएगा, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या हुआ, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको अपने फोन के होम स्क्रीन पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको करना क्या है, जो आप अपने फोन में Play Store यूज करते हैं डायरेक्टली आपको उसके अंदर आ जाना है, ठीक है। अंदर आने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। डायरेक्टली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको सेकेंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम होता है नेटवर्क प्रेफरेंस। यहाँ पर आप देख सकते हैं और डायरेक्टली अगर आप इस पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन और सेटिंग्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर जो आपको सेकेंड नंबर पर ऑप्शन मिल रहा है ना ऑटो अपडेट ऐप के नाम से, डायरेक्टली अगर आप इस पर टैप करते हैं तो ये क्या होता है कि हम सभी के फोन के अंदर ओवर एनी नेटवर्क पे सेट होता है, जिससे कि आपके फोन में जो एप्लीकेशन है और कहीं भी आपके फोन में अपडेट आया तो वो ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में ही हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फोन में बहुत सारे एप्लीकेशन है, आपके फोन में भी होंगे, क्योंकि हम सभी के फोन के अंदर पचास साठ एप्लीकेशन जरूर होते हैं और पर डे कोई ना कोई एप्लीकेशन में अपडेट जरूर आता है। और कौन सा अपडेट हमारे लिए सही है, कौन सा अपडेट हमारे लिए सही नहीं है, हमें कुछ भी पता नहीं चलता है। और उस वजह से जो आपके फोन का बैटरी है बहुत ज्यादा ड्रेन होता है और फोन बहुत जल्दी हैंग होने लगता है और आपके फोन का जो इंटरनेट है वो भी बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर आपका तीन प्रॉब्लम होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे नीचे में जो आपको ऑप्शन मिल रहा है ना don't auto update app के नाम से, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है, ठीक है। इसके बाद आपके फोन में जो भी एप्लीकेशन है वो कहीं भी ऑटो अपडेट नहीं होगा, जब तक आप खुद से उसे अपडेट नहीं कीजिएगा तब तक वो बैकग्राउंड में आपके फोन में अपडेट नहीं होगा। तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा कि आपके फोन में कौन सा एप्लीकेशन है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसे ही आप अपने फोन में इंस्टॉल कीजिएगा, अपडेट कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि हर एप्लीकेशन अपडेट होता है ना तो हमारे फोन का स्टोरेज और रैम दोनों कंज्यूम होता है और इस वजह से हमारा फोन बहुत ज्यादा हैंग होता है। तो आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन के अंदर जरूर करना है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब फोर सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है। आपको यहाँ पर जो प्रोफाइल का ऑप्शन है डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होता है मैनेज ऐप एंड डिवाइस के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ओवरव्यू का और मैनेज का। तो डायरेक्टली आपको मैनेज पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर जितने भी आपके फोन में एप्लीकेशन है वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो आपके फोन में एप्लीकेशन नहीं है ना, फिर भी वो आपके फोन के स्टोरेज को वो कंज्यूम करता है और इस वजह से जो आपके फोन का बैटरी है बहुत ज्यादा ड्रेन होता है और फोन बहुत जल्दी हैंग होने लगता है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कहाँ कि जो आपके फोन में नॉन इंस्टॉलेड ऐप है तो डायरेक्टली यहाँ पर जो इंस्टॉलेड का ऑप्शन है ना, इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद नीचे में एक नया पेज ओपन हो जाएगा इंस्टॉलेड का और not installed का। डायरेक्टली अगर आप not installed पर टैप करते हैं तो यहाँ पर जितने भी आपके फोन में एप्लीकेशन है जो कि आप अपने फोन से अनइंस्टॉल किए हैं वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप अपने फोन को स-, एक साल दो साल से यूज कर रहे हैं और आप अपने फोन में बहुत सारा एप्लीकेशन अनइंस्टॉल किए हैं तो वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके फोन के स्टोरेज को कंज्यूम करता है। ये कैसे कंज्यूम करता है, जैसे कि आपके फोन में Play Store है, ठीक है, और ये जितने भी एप्लीकेशन है वो आपके Play Store के फाइल को बड़ा कर देता है और इस वजह से जो आपके फोन में Play Store है वो ज्यादा स्टोरेज कंज्यूम करता है और आपके जो फोन का स्टोरेज है बहुत जल्दी भर जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सारे को डिलीट करना है, जितने भी यहाँ पर एप्लीकेशन है ना सारे को यहाँ से डिलीट करना है। यहाँ पर आप टिक कीजिएगा ना तो ऊपर यहाँ पर देख सकते हैं एमबी और जीबी खाली होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जितना बड़ा एप्लीकेशन होगा उतना आपके फोन में एमबी खाली होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर में जितना यहाँ पर सिलेक्ट करना है उतना आप कर सकते हैं। जितना भी आपके फोन में यहाँ पर एप्लीकेशन है सारे को यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको रिमूव का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और यहाँ से आपको रिमूव कर देना है। यहाँ पर मेरे फोन में बहुत सारे एप्लीकेशन है, अगर मैं यहाँ पर सारा एप्लीकेशन, अ, डिलीट करने लगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा कि आपके फोन में कितने एप्लीकेशन है। उसके बाद सारे को यहाँ से आप डिलीट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको Play Store के होम स्क्रीन पर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर जो प्रोफाइल का ऑप्शन है इस पर आपको टैप करना है, नीचे में जो सेटिंग्स का ऑप्शन है इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। उसके बाद सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है अबाउट के नाम से, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफिकेशन, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और नीचे अगर आपके फोन में डिवाइस सर्टिफाइड नहीं है तो आपका जो फोन है बहुत जल्दी हैंग भी होगा, बैटरी बहुत जल्दी खत्म होगा, इंटरनेट भी कंज्यूम होगा, आपके फोन में बहुत सारे प्रॉब्लम आ जाएंगे अगर आपका फोन डिवाइस सर्टिफाइड नहीं है। तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा, अगर डिवाइस सर्टिफाइड नहीं है तो डायरेक्टली आपको सर्विस केयर में जाना है जिस कंपनी का फोन है, और वहां पर आपको बताना है कि मेरा जो फोन है वो डिवाइस सर्टिफाइड नहीं है। उसके बाद आपके फोन में वो सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे या फिर आपको जो फोन है वो अच्छे से बना कर देंगे। तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा, अगर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप डायरेक्टली अपने फोन को लेकर सर्विस केयर में चले जाइएगा, ठीक है। तो ये पांच सेटिंग्स को आपको अपने फोन के अंदर करना है जिससे कि आपके जो फोन का Battery Problem है और Hanging problem है हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो ये सेटिंग्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ही यूजफुल साबित हो, तो वीडियो को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।